दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस तरीके से Paytm एप्लीकेशन में आप अपना बैंक अकाउंट कैसे जोड़ सकते हैं, यानी कैसे आप लिंक कर सकते हैं Paytm एप्लीकेशन के अंदर। सबसे पहले हम आपको बता दें दोस्तों कि अगर आपको Paytm एप्लीकेशन में कोई भी बैंक अकाउंट ऐड करते समय में परेशानी या दिक्कत आ रही है तो उसे आपको कैसे ठीक करना है, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हम अपना Paytm एप्लीकेशन ओपन कर रखे हैं और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे हम अपना प्रोफाइल वाला आइकन पर क्लिक करते हैं। प्रोफाइल वाला आइकन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको देखने को मिलेगा पेमेंट सेटिंग। यहाँ पे हम पेमेंट सेटिंग पर कर देते हैं क्लिक। पेमेंट सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप मिलेगा UPI and link bank account. यहाँ पे हम सिंपल कर देते हैं क्लिक। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका जो भी बैंक अकाउंट होगा यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको मैसेज देखने को मिल रहा है, जबकि ये हमारा जो नंबर है बैंक अकाउंट से लिंक भी है। तो इसे आपको कैसे ठीक करना है, यानी कैसे आप इसे सॉल्व कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा और ध्यान से जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आने पर एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि आप इस मैसेज को कैसे ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले हम आपको बता देना चाहते हैं दोस्तों, ये मैसेज जो है आपके बैंक के सर्वर डाउन होने के कारण ये मैसेज आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ पे आपको दो चार बार ट्राई करना होगा। अगर दो चार बार में ट्राई करने के बावजूद भी ठीक नहीं ये मैसेज होता है तो आपको क्या करना है हम आपको बता रहे हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको इसे मिनिमाइज कर देना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग दोस्तों हर फोन में रहता है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको नीचे आना होगा। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप्स, इस पर आपको सिंपल करना होता है क्लिक। ऐप्स पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा Paytm. जैसे कि दोस्तों यहाँ पे हम अपना Paytm एप्लीकेशन को जो है सेलेक्ट कर लेते हैं। अगर आपके फ़ोन में अगर नहीं मिल पाता है तो आप अपना Paytm एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करके आप फिर से इंस्टॉल कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद यहाँ आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्टोरेज। यहाँ पे आपको सिंपल करना होगा क्लिक। स्टोरेज पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ एप्लीकेशन का जो भी स्टोरेज है क्लियर कर देना होगा। क्लियर आपको कैसे करना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं दो ऑप्शन देखने को मिल रहा है, क्लियर डाटा और क्लियर कैचेस। आपको यहाँ पे दोनों को क्लियर कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आप जैसे ही दोनों को क्लियर कर देते हैं, इसके बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले Paytm एप्लीकेशन को करना होगा ओपन। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं हम Paytm एप्लीकेशन को फिर से करते हैं ओपन। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप जो भी मोबाइल नंबर बैंक से लिंक किए हैं वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। जैसे कि यहाँ पे हमारा जो है ये नंबर हमारा बैंक से लिंक है। इसके बाद यहाँ पे कुछ परमिशन आएगा, आपको परमिशन को अलाउ कर देना होगा। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोसीड, प्रोसीड पर आपको करना होगा क्लिक। प्रोसीड पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आपका जो है मोबाइल नंबर जो है वेरीफाई किया जा रहा है। एक बात और हम आपको बता देना चाहते हैं दोस्तों, आपका जो है डेढ़ रुपये के आसपास में ऊपर में मेन बैलेंस होना चाहिए, तभी जो है आपका यहाँ पे सिम कार्ड, सिम कार्ड है यहाँ पे वेरीफाई हो पाएगा। जैसे कि यहाँ पे हमारा वेरीफाई हो चुका है सिम कार्ड।
अब चलिए दोस्तों, यहाँ पे आप लॉगिन हो चुके हैं Paytm एप्लीकेशन के अंदर। अब यहाँ पे आपको ऊपर में एक आइकन देखने को मिलेगा प्रोफाइल, यहाँ पे आपको सिंपल करना होता है क्लिक। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे आपको नीचे आना होगा और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, देख सकते हैं पेमेंट सेटिंग, यहाँ पे आपको सिंपल करना होगा क्लिक। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं दोस्तों तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को आ जाता है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको ऊपर में देखने को मिलेगा UPI and link bank account, simple यहाँ पे आपको करना होगा क्लिक। और नीचे में देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यूपीआई अकाउंट, यहाँ पे आपको सिंपल कर देना होगा क्लिक। आपका जो भी बैंक अकाउंट होगा यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। जैसे कि हमारा Paytm पेमेंट्स बैंक है तो यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो है, अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे जो है हमारा यहाँ पे लिंक हो चुका है, यानी कि हमारा बैंक अकाउंट जो है ऐड हो चुका है Paytm एप्लीकेशन के अंदर। तो I hope friends आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम मिलते हैं किसी और ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।